हलो एबरिबन मैं शेकर मदुकर स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल SM English Classes पर फ्रेंड्स आज हमारा डेली यूज इंगलिस सेंटेसिस का लेक्चर नमर है फोर और इस सीरीज में मैं आपके लिए तीन वीडियो अप्लोड कर चुका हूँ जिन तीन वीडियो में हमने कुछ बैतरी सेंटेस को डिसकस किया था आज भी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ अच्छे-अच्छे सेंटेस की जिन सेंटेस को अगर आप अपनी डेली लाइफ में यूज करते हैं तो वे आपकी स्पीकिंग में चार चांद लगाने का काम करेंगे तो चलिए फ्रेंड्स ज कि कितना प्यारा सेंटेस है मैं तुम्हें बर्बाद कर दूंगा और यह अता है आपका अगला सेंटेस मेरे बाल सफेद हो रही हैPP आप हिंदी में अकसर बोलते हैं लेकिन अब आपको इंगल्स में बोलना है मेरे बाल सफेद हो रहे है और यह रहा आपका next sentence क्या तुमने चावाई पिली देखिए घर में आप अक्सर यूज़ करते होंगे इस sentence को क्या तुमने चावाई पिली तो चाई का तो समझ में आता लेकिन वाई क्या है यह हमें अक्सर confusion रहता है तो आपको कैसे कहना है इंग्लिश में have you had tea and all? क्या आपने चावाई पिली? देखिए कितना खूपसर यह sentence है और आगया है अगला sentence आपकी screen पर उसने मेरी वाट लगा दी यार उसने तो मेरी वाट लगा दी कैसे कहेंगे इंग्लिश में? he took me to task कितना प्यारा sentence है he took me to task जैसे आपको कहना है कि मैं तुम्हारी वाट लगा दूँगा तो आप कहेंगे I will take you to task इस तरीके से आप और भी sentences create कर सकते हैं और यह रहा आपका अगला sentence जो हुआ सो हुआ जो हुआ तो इंग्लिश में कैसे कहेंगे? what is gone is gone और बढ़ते हैं आगे देख लेते हैं अगला sentence महनत हमेशा रंग लाती है यह sentence तो आप अकसर यूज करते होंगे या फिर कभी ने कभी आपने किसी से सुना होगा लेकिं इंग्लिश में कभी आपने यह sentence सुना है क्या? अगर नहीं सुना है तो यह रहा आपके सामने hard work always pays hard work always pays महनत हमेशा रंग लाती है और यह बात आप सभी को भी पता है चलिए friends आगे के sentence को देख लेते हैं आखें सब कुछ बया कर देती है यह बात तो भाई fact है बिल्खुल इंसान चाहें कैसा भी हो लेकिन उसकी जो आखें सब कुछ बया कर देती है आखें सब कुछ बया कर देती है तो आप कैसे कहेंगे इंग्लिश में? You can say Eyes betray everything Eyes betray everything आखें सब कुछ बया कर देती है कितना प्यारा ये sentence है आए फ्रेंड्स बढ़ते है आगे देख लेते हैं next sentence को वह अपने आपसे मतलब रखती है देखें कुछ लोग ऐसे होते हैं कि उनको दुनियदारी से कोई मतलब नहीं होता वो अपने आप में जीते है ठीक है तो कभी-कभी हम बुलते है वह अपने आपसे मतलब रखती है या फिर मैं अपने आपसे मतलब रखता हूँ तो ऐसे sentences आप खुद create कर सकते है फिलाल इसकी English जाल लेते हैं she keeps to herself कैसे कहेंगे friends she keeps to herself वह अपने आपसे मतलब रखती है देखे कितने प्यारी-प्यारी sentences है अगर आपने इन sentences को अपनी speaking में use कर दिया न तो समझ जाएगा friends आप जो जिससे बात कर रहे है सामने वाले बंदे से सच मैं बता रहा हूँ उस पर इतना बड़ा effect पड़ेगा कि वो भी कहेगा वा यार क्या English बोलते हो चलिए friends अगले sentence को देख लेते है मेरी कार खराब हो गई है कैसे कहेंगे friends मेरी कार खराब हो गई है English में आप कहेंगे माई कार हैस ब्रोकन डाउन वाव कितना sentence बड़ी है यह माई कार हैस ब्रोकन डाउन मेरी कार खराब हो गई है बढ़ते हैं आगे और देख लेते हैं अगला sentence मैं तुम्हें सबक सिखाऊंगा आप कैसे कहेंगे एंगलिश में I'll teach you a lesson मैं तुम्हें सबक सिखाऊंगा चलते हैं आगे और ये रहा आपका अगला sentence मैं हमेशा तुमारी सेवा में हाजिर हूँ देखिए कितना प्यारा सेंटेंस है हाजिर हूँ सेवा में बड़े कंफ्यूज रहते हैं कि इंग्लिस में कैसे बोले बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूत नहीं है आज ही मारे चैनल को सब्सक्राब कर ले क्योंकि इस चैनल पर मैं हमेशा आपकी खिदबद में हाजिर हूँ या फिर आपकी सिवा में हाजिर हूँ बढ़ते हैं आगे और देख लेते हैं अगला सेंटेंस चैरे पर मत जाओ देखिए कितना प्यारा सेंटेंस है इंसान कैसा भी हो सकता है हम अक्सर क्या करते हैं उसके चेरे को देखते हैं और समझते हैं कि ये बोला वाला है सीधा साथ लेकिन मैं कहा रहा हूँ आप से कि चेरे पर मत जाओ तो आप कैसे कहेंगे don't go by the face don't go by the face चेरे पर मत जाओ उसके अंदर पता नहीं कौन सा शैतान बैटा हुआ है खेर चोड़िएगा मैं तो मज़ा करना था सभी लोग अच्छे हैं आप भी बड़े प्यारे हैं चलिए मुस्कराजिमत आगे बढ़ते हैं मुझे सिर्फ गर का बना खाना ही पसंद है अगर घर का खाना मिल जा तो सच मैं मज़े आजाते हैं आपने खुद देखा है घर के खाने में जो बात है बार के खाने में क्या चलिए फिराल इमोशनल नाव ये सेंटर्स पर फोकस कर लीजिए मुझे सिर्फ गर का खाना बना ही पसंद है तो कैसे कहेंगे I like only homemade food मुझे सिर्फ गर का खाना ही घर का बना खाना ही फसंद है ये रहा भाई अगला सेंटर्स मेरी जुबान फिसल गई देखिए आप कुछ कहना चाहते थे और आपके मुझे से कुछ और निकल गया तब आप कहते हैं अरे यार सॉरी यार मेरी जुबान फिसल गई मेरी जुबान फिसल गई तो आप इंगलिस में कैसे कहेंगे It was a slip of my tongue जी हाँ It was a slip of my tongue तो देखिए कितना खूपसरती है सेंटेंस है आपकी तरह चलिए बढ़ते हैं आगे रसगुला देखकर मेरे मुँ में पानी आ गया उमीद करता हूँ आपके मुँ में भी पानी आ रहा है आप मुसकरा रहे हो रसगुला चलिए बाई साब जनाब सेंटेंस को जड़ा देख लेते हैं My mouth began to water to see रसगुला My mouth began to water to see रसगुला मेरे मुँ में रसगुला देखर के पानी आ गया या फिर कहेंगे रसगुला देखर मेरे मुँ में पानी आ गया हिंदी से कोई फरक ने पड़ता है उसको आगे पीछे कर सकते हैं और ये रहा अगला सेंटेंस भीक मांगने से अच्छा मैं मरना पसंद करूँगा देखिए कुछ लोग होते हैं बड़ी खुददार लोते हैं मतलब मर जाएंगे कुछ भी कर लेंगे लेकिन वो भीक नहीं मांगेंगे और ऐसे ही लोग सच मुच में बहुत बादर होते हैं भीक मांगने से अच्छा मैं मरना पसंद करूँगा तो आप इंग्लिस में कैसे कैसे कहिंगे या पर बैक का मतलब भीक मांगने से है यानि कि मैं मरना पसंद करूँगा लेकिन भीक नहीं मागूँगा यह रहा आपका अगला सेंटर स्ट्रेंट्स वह नामी डाकू है देखिए आपने jeunes लोने अफक होते हैं उनका नाम अगर आजाए आपको फटा फटसी यादा कूँगा आज की जम्रें में नहीं होती हैं 2159 वह नामी डाकू लेकर कैसे वहार कंगा टाकू के नामी डाकू है चल ये फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं मैंने पार्टी में मन बरके खाया या फिर कभी कभी कहते हैं मैंने पार्टी में जी बरके खाया तो आप कैसे कहेंगे इंग्लिश में I ate to my heart's content at the party जी हां आप at the party भी कह सकते हैं और in the party भी कह सकते हैं कुछ लोग कहते हैं कुछ लोग सोच रहे हैं सर मैंने तो इंदा पार्टी बढ़ा था जी हां कोई दिक्कत नहीं है at the party और in the party both are equally correct जी हां तो आप कह सकते हैं I ate to my heart's content at the party मैंने पार्टी में मन बरके खाया था चलिए ये रहा अगला sentence अंधेरा बढ़ता जा रहा है जी हां अंधेरा बढ़ता जा रहा है कैसे कहेंगे आप कहेंगे it is getting dark it is getting dark अंधेरा बढ़ता ही जा रहा है चलिए friends ये रहा आपका अगला sentence मेरी खुशी का टिकाना नहीं रहा देखी कभी कभी आपके सामने कुछ ऐसा वाक्त हो जाता है जब आप खुशी में इतने मगन ह जाते हैं तो आपको कोई होसी नहीं रहता हम तो आप बोल देते हैं इंफसास करने के लिए रहा है तो आप इंगलिस में कैसे कहेंगे my happiness new no bounds my happiness new no bounds मेरी खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा चलिए ये रहा आपका अगला sentence वहाँ जाने का कोई फाइदा नहीं है वहाँ जाने का कोई फाइदा नहीं है बढ़ते हैं आगे ये रहा आपका अगला sentence उसे मरा हुआ देखकर मेरी आखो में आसु आ गए ये तो थोड़ा emotional और sad sentence है कोई दिक्कत नहीं हर प्रकार के sentences हमने आपके लिए select किये हैं उसे मरा हुआ देखकर मेरी आखो में आसु आ गए तो कैसे कहेंगे my eyes filled with tears to see him dead एक और बार मेरे साथ में practice कीज़ेगा friends my eyes filled with tears to see him dead उसे देखकर उसे मरा हुआ देखकर मेरी आखो में आसु आ गए ये रहा आपका अगला sentence दमाकिदार sentence इसमें कितना समय लगेगा कोई आप काम करवा रहे हो किसी mystery से और आप पूछ रहे हो भया बता दो इसमें कितना समय लगेगा तो आप कहेंगे English में how much time will it take English की accent में बोलेंगे how much time will it take इसको इसमें कितना समय लगेगा या फिर इसको करने में कितना समय लगेगा आप कैसे हैं कोई दिकत नहीं है देखें अगला sentence देखें ये तो आप जरूर यूज करते होंगे ठोड़ी दिर रुक जाओ या फिर तोड़ी दिर इंतिजार करो रु दूसरा तरीका भी है wait for a moment जी हाँ wait for a moment चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और यह है आपका last sentence और देखिए कितना खूबसूरत cigarettes बंगर चीप फ्रेंर पोग रहे हैं कि अपने उस्परा घंड्स देख में स्नुद पOOOO multiplied मारी कीहां हई है में इस्पर सब्सक्राइब पर ठेर करते लेुजद केंड़े इसडृत को yesterday बिल्कुल गलत है हाँ समझ जाएगा बिल्कुल गलत होता है वो सेंटेंस सो आपको यूज नहीं करना आपको हमेशा यूज करना है I had a dream yesterday मैंने कल एक सपना देखा और ये था आपका लास्ट सेंटेंस अगर आप हमारे साथ में आपकी ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इसको सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और आप हमारे साथ में बने रहे इस वीडियो को इसके नहीं किया तो उसके लिए आपक बहुत बहुत धन्यबाद जी यहां एक बात और बरता रहता है वीडियो को जरूर सब्सक्राइब कर देजिए अगर आप चाहते हैं कि इसी प्रकार के सेंटेसिस आपको डेली मिलते रहें मिलेंगे अगली वीडियो में तिल देन टेक क्या बाई एंट जाहिंद